नमस्कार दोस्तों, saritakirasoi में आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं ये हमने फूल गोभी लिया है और फूल गोभी से हम आज की रेसिपी फूल गोभी से बनाएंगे। तो आप लोग हमारी वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप बिल्कुल मत करिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए हमने फूल गोभी लिया है और फूल गोभी को ना अच्छे से हम साफ़ करके धो लेंगे और इसको, इसके बाद हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। देख सकते हैं इस तरह से। तो आप लोग इसको पत्ता गोभी से भी बना सकते हैं और फूल गोभी से भी बनता है, ये बहुत अच्छा लगता है। आप जिससे चाहें उससे बना सकते हैं। और इसमें हमने ना एक गाजर को भी घिस लिया था, थोड़ा सा कलरफुल हो जाएगा और स्वाद भी इसका बढ़ जाता है। तो इस तरह से आप लोग डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो पूरी तरह स्किप कर सकते हैं, आप खाली गोभी से ही बना सकते हैं। तो ये देख सकते हैं, अगर इसमें ना कहीं कहीं मोटा पीस होगा ना तो उसको निकाल लीजिएगा, जिससे घिसते समय ना कहीं मोटे मोटे टुकड़े रह जाते हैं तो उनको आप निकाल लीजिएगा। और गाजर और गोभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। तो इसमें ना हम एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से ना गोभी और गाजर में से पानी निकल मतलब छोड़ देगा पानी, तो इसको हम निचोड़ लेंगे। निचोड़ने से बहुत फ़ायदा होता है, तो मतलब अच्छा होता है निचोड़ने से, क्योंकि निचोड़ लेते हैं ना तो वो जो हम पकौड़े बनाएंगे ना वो गीले गीले नहीं बनेंगे। और गीला होने के कारण ना वो चपटे हो जाते हैं, गोल गोल नहीं बनते हैं। जिसे कढ़ाई में डालते हैं ना तो जाते जाके फ्लैट हो जाते हैं। तो उसको हमने साइड में रख दिया नमक डाल के। और ये हमने सब्जियां लिया है, जिसमें कि एक टमाटर लिया है हमने, आधी शिमला मिर्च लिया है, एक प्याज है, हरी हरा धनिया है, हरी मिर्च है, अदरक और लहसुन और नींबू। अगर आप लोग के पास विनेगर नहीं है ना तो नींबू डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं, ये हमने टमाटर को भी कट कर लिया है और शिमला मिर्च को भी कट कर लिया है, प्याज को भी मोटे मोटे काट लिया हमने। तो अगर आप लोग को ना लाल वाला भी शिमला मिर्च मिल जाए, पीले वाला भी, तो आप लोग वो डाल सकते हैं। हमें नहीं मिला था तो उसकी जगह हमने टमाटर डाला था, थोड़ा सा कलर मतलब कलरफुल हो जाएगा इसलिए। और मिर्च को भी हमने मोटे मोटे काट लिया है। तो सब्जियां हमने काट के रख दिया है साइड में। और इधर हम गाजर और गोभी को भी निचोड़ लेते हैं। तो हमने हाथों से ही इसको निचोड़ा है और देख सकते हैं कितना पानी निकल रहा है इसमें। अगर हम इसको निचोड़ते नहीं तो ये पानी इसी में रहता है और पकौड़े हमारे गिल्ले गिल्ले बनते, अच्छे नहीं बनते। तो इसको निचोड़ना बहुत ज़रूरी है। तो इसी तरह से हम सारा निचोड़ लेंगे। और देख सकते हैं हमने सारा निचोड़ दिया है। और इसमें हम ना दो चम्मच मैदा डालेंगे और तीन चम्मच हमने अरारोट पाउडर डाला है। इनको डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब पानी नहीं निचोड़ते ना तो उसमें मैदा और अरारोट ज़्यादा लगता है और ये ना चपटा चपटा बनता, अच्छा नहीं बनता। तो इसमें हमने थोड़ा सा हरा धनिया डाला है और अदरक और लहसुन को हमने मोटा मोटा कूट रखा था, वो भी इसमें डाल दिया। इसको डालने से ना स्वाद बढ़ जाता है, तो आप लोग इसको ज़रूर डालिएगा। और इसमें चाहे तो आप लोग हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, हमने नहीं डाला था। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाला था, तो नमक आप लोग कम डालिएगा क्योंकि शुरू में हम इसको नमक डाल के रखे थे साइड में पानी निचोड़ने के लिए, तो इसमें नमक का असर रह जाता है थोड़ा बहुत, तो इसलिए हल्का ही नमक डालिएगा। और हमने एक चुटकी के करीब लाल मिर्ची पाउडर लिया है। ये तीखा नहीं है, थोड़ा नॉर्मल है, तो थोड़ा सा स्पाइसी करने के लिए हमने थोड़ा सा डाल दिया है इसमें। आप लोग अगर तीखा ज़्यादा खाते हो तो आप लोग ज़्यादा डाल सकते हैं, हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। तो देख सकते हैं इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको छोटे-छोटे शेप देंगे गोल गोल बॉल की तरह। और हमने ना ज़्यादा छोटा बनाया ना ज़्यादा बड़ा बनाया है, मीडियम साइज़ का बॉल बनाया है पकौड़े का। तो देख सकते हैं हमने इस तरह का बनाया है। तो इसी तरह से हम सारा बना लेंगे ये गोभी के बॉल। साइज़ आप छोटा बड़ा अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो देख सकते हैं इतने में हमने कम से कम पंद्रह सोलह बना था। तो इधर हम गैस की तरफ आ गए हैं और हमने कढ़ाई रखा है। कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया है और तेल नॉर्मल गरम है, ज़्यादा हार्ड गरम नहीं करना है इसको। नॉर्मल गरम में ही इस पकौड़े को फ्राई करिएगा, क्योंकि ज़्यादा धुएंधार तेल में गरम करेंगे ना इसको तो ये ऊपर से पक जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसीलिए आप लोग इसको धीरे धीरे पकाइएगा, मतलब इसको तीन से चार मिनट लग जाएगा अच्छे से पकने में। तो टाइम ज़्यादा लगे कोई बात नहीं, पर इस चीज़ें जो है ना अच्छी बननी चाहिए। तो देखो इस तरह से थोड़ी देर बाद हम इसको इस तरह से पलट देंगे कड़छी से आराम से। डालते ही तुरंत मत इसको चलाइएगा। तो देख सकते हैं ये पक गया है और हमें ना कुल तीन मिनट से थोड़ा सा ज़्यादा लगा था इसको पकने में। हमने मीडियम गैस पे पकाया है इसको। तो इसको हम निकाल लेते हैं, तेल को अच्छे से निथार लेते हैं और इसको निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं ना कलर कितना प्यारा आ गया है पकौड़ों का। और जो बचा हुआ है ना उसको भी हम डाल देंगे इसमें फ्राई करने के लिए।
तो गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखिएगा। दूसरे टाइम पे भी तेल थोड़ा हार्ड मतलब गर्म होता है तो चाहें तो आप गैस बंद कर सकते हैं, फिर दोबारा डाल सकते हैं। और ये देखिए, हमने तेल निकाल दिया था सारा, क्योंकि तेल इसमें बहुत सारा था। एक चम्मच हमने तेल छोड़ा है इसमें और ये अदरक और लहसुन का जो मोटा मोटा हमने पेस्ट कूट रखा था वो डाल दिया है। उसके बाद हमने हरी मिर्ची डाल दिया है। इनको हल्का सा सोटे करेंगे। इसके बाद इसमें हम प्याज डाल देंगे। इसको ज़्यादा जलाना नहीं है, पकाना नहीं है ज़्यादा, हल्का सा थोड़ा सा कच्चापन ख़त्म करना है बस। और ये रेसिपी जो है ना बनाना बहुत आसान है, तो आप लोग अपने घर में ज़रूर बनाइएगा इस तरह से। इसके बाद हमने शिमला मिर्च को भी काटा था, वो भी डाल देंगे, उसको भी हल्का सा भुनेंगे। इसके बाद हम टमाटर डाल देंगे और हरा धनिया डाल देंगे। इनको भी हमें हल्का सा पकाना है बिल्कुल। तो अब इसमें हम सॉस वगैरह डालेंगे, जिसमें कि हमने एक चम्मच शेजवान चटनी डाला है। अगर आप लोग के पास नहीं है ना शेजवान चटनी तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। और एक चम्मच हमने ग्रीन चिल्ली सॉस डाला है, अरे रेड चिल्ली सॉरी। एक चम्मच के करीब हमने टमाटो सॉस डाला है इसमें। और ये हमने एक चम्मच सोया सॉस डाला है इसमें। और डेढ़ चम्मच हमने अरारोट पाउडर लिया है। तो इसमें हम पानी डाल के इसको घोल लेंगे अच्छे से। इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल इसको अच्छे से घोल लीजिएगा। और गैस का फ्लेम इस टाइम कम कर दीजिएगा, क्योंकि सॉस वगैरह है ना तो वो जले ना, इसलिए इसको मिक्स करके और हम जो घोल बनाए ना अरारोट का, वो इसमें डाल देंगे।
पाउडर जो अरारोट पाउडर का घोल है ना, आप लोग कम ही डालिएगा, क्योंकि अगर कम पड़े तो आप लोग दोबारा भी डाल सकते हैं। अगर एक बार में ज़्यादा पड़ जाएगा ना तो ये जो इसकी ग्रेवी है ना बहुत थिक हो जाएगी। और ये ठंडा हो, होने के बाद ना और थिक हो जाता है, तो इसलिए आप लोग जब बनाइएगा ना तो इसकी थिकनेस कम ही रखिएगा। और एक चम्मच हम इसमें ग्रीन चटनी डाल देंगे, ग्रीन सॉस। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। इसके बाद इसको एक मिनट के करीब हमने पकाया है गैस का फ्लेम कम करके। और एक देख सकते हैं इसका कलर बहुत अच्छा आ गया है। कैमरा ना एकदम इसके ऊपर ही लगा हुआ है, तो भाप की वजह से थोड़ा थोड़ा जैसे धुंधला कहीं कहीं दिख रहा है, तो आप ध्यान मत दीजिएगा। और ये देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ गया है सॉस उसमें, ग्रेवी में। बाद हम इसमें पकौड़े डाल देंगे और पकौड़े डालने के बाद हम एक मिनट इसको उल्टेंगे पलटेंगे, मतलब इस ग्रेवी में पकाएंगे। बस उसके बाद इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तो ध्यान रखिएगा ग्रेवी के लिए बस नमक डालना है, क्योंकि पकौड़े वगैरह में नमक डला हुआ है, तो आप लोग हिसाब से ही नमक डालिएगा। इसके बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे और गैस हम बंद कर देंगे, क्योंकि ग्रेवी में इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। तो गैस को हमने बंद कर दिया और इसको हम थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो चलिए हम प्लेटिंग कर लेते हैं। और देख सकते हैं एकदम गरम गरम है इसको, हाँ ना, गरम गरम खाने में ही अच्छा लगता है। तो आप लोग इसको कोशिश करिएगा कि गरम गरम में ही इसको सर्व कर लीजिएगा और खा लीजिएगा, क्योंकि ठंडा होने के बाद उतना अच्छा नहीं लगता है, मतलब उतना स्वाद नहीं आता है ठंडा होने के बाद। तो आप लोग गरम गरम ही खाइएगा इसको। देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है ये। और इसको बाज़ार से लेने जाएंगे ना तो बहुत महंगा पड़ता है, तो इसलिए आप लोग इस तरह से अपने ही बना के खाइए और कम चीज़ों में और झटपट बन जाता है। भी अपने घर में बनाइए और खाइए। और हमारी वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आप लोग को कैसा लगा और ये तरीका आप लोग को कैसा लगा। और ये हमने फूल गोभी से बनाया है, इस वजह से ये बहुत टेस्टी बना है, तो आप लोग भी अपने घर में बनाइएगा। और ये पकौड़े देख सकते हैं ना कितना नरम है, हम चम्मच से काटे हैं तो एकदम आसानी से कट गया है गुलाब जामुन की तरह। और खाने में भी उतना ही अच्छा है ये, अंदर से एकदम जालीदार है ये पकौड़े, बहुत बना था। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हाँ अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर भी करिएगा। तो देख सकते हैं ना कितना लग रहा है अच्छा और टेस्टी लग रहा है, खाना भी उतना ही टेस्टी है। तो मिलते हैं नई वीडियो में।